नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल शिक्षा प्रवाह में। इस वीडियो में आप लोग देखोगे आप लोगों का चैप्टर नंबर सिक्स बंगाल शैली और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। जो बच्चे इस बार rbseboard से ट्वेल्थ की परीक्षा देने वाले हैं और उन लोगों के पास चित्रकला विषय यानी कि drawing सब्जेक्ट है, तो उन बच्चों के लिए ये वीडियो होने वाली है। उनकी NCERT जो बुक है उसका चैप्टर नंबर सिक्स है बंगाल शैली और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, जिसको हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले आपके चैप्टर पाँच तक के जो नोट्स हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। प्लेलिस्ट में जाएंगे आप लोग, प्लेलिस्ट में rbse वाला जो फोल्डर है उसको ओपन करेंगे और उसके अंदर आपको चैप्टर नंबर वन टू फाइव आपको मिल जाएगा। ठीक है बेटा, तो इस चैप्टर में जो आपका सबसे पहला टॉपिक है कंपनी शैली। तो सबसे पहले हम कंपनी शैली जो आपको बुक में दिया गया है उससे पहले देख लेते हैं कि ये कंपनी शैली था क्या, कौन सा। इससे पहले आपने राजस्थानी, मुगल, पहाड़ी, दक्षिणी सब चीज़ें पढ़ी, शैलियाँ पढ़ी, लेकिन कंपनी शैली उनसे थोड़ी सी अलग है। ये क्यों अलग है? तो आप लोगों को पता है कि आ, हमारे देश में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जब हुई तो अंग्रेज़ों का शासन यहाँ पर चलने लगा। उसके परिणाम स्वरूप वो लोग क्या करते थे, कैमरे का आविष्कार उन दिनों था नहीं, तो वो हमारे यहाँ की कल्चर को, है ना, और हमारे यहाँ की जो जीवन जीने की जो दिनचर्या थी हमारे लोगों की, उसको अपने कंट्री में दिखाने के लिए चित्र बनवाते थे। तो टॉपिक उनके ही चॉइस का होता था। और कलाकार क्या थे, क्योंकि जो रजवाड़े थे हमारे यहाँ पर वो लगभग ख़त्म हो चुके थे, है ना। तो जो चित्रकार थे अब उनको तो आ, मतलब ऐसे रोज़गार रहा नहीं था। क्यों, पहले तो वो राज दरबारों में रहते थे, राजा उनको पेमेंट देते थे, अपना आ, नौकरी पर रखा हुआ होता था। लेकिन अब क्योंकि रजवाड़े ख़त्म हो गए थे तो चित्रकार एक तरह से बिल्कुल बेकार हो गए थे, उनके पास कोई काम नहीं था। ऐसे में अंग्रेज़ लोग क्या करते थे, उन लोगों को आ, कोई टॉपिक दिया कि इस टॉपिक पे चित्र बनाना है और उसके लिए वो उनको पैसे देते थे। तो चित्रकारों को अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए उस वक्त क्या करना पड़ता था, आ, जो अंग्रेज़ लोग थे, जो अधिकारी लोग थे, उनके आ, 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 उनके जो चॉइस थी, जो उनके सब्जेक्ट्स थे, उन सब्जेक्ट्स पर चित्र बनाने होते थे। उसके लिए वो लोग क्या करते थे कि आ, उन लोगों को कलर इशू करते थे, अपना अपनी ही शीट प्रोवाइड करते थे, और जो शीट और कलर है वो विदेशों से ही आता था, मतलब उनके कंट्री से ही आता था। लेकिन जो टॉपिक होते थे वो हमारे यहाँ के चुनते थे। और क्या टॉपिक थे, यहाँ की वनस्पतियाँ, यहाँ के जीव जंतु, प्राकृतिक माहौल, और इसके अलावा जो हम लोग थे, हम लोगों की दिनचर्या, और ख़ास करके वो इस तरह के चित्र बनवाते थे जिससे कि हमारे देश की गरीबी उन चित्रों में निकल करके आती थी। जैसे मदारी बंदर नचाता हुआ, ठीक है, व्यापारी या झगड़ा, कुछ पारिवारिक झगड़े, है ना, इस तरह के चित्र वो यहाँ पर बनवाते थे और फिर उन चित्रों को विदेश में दिखाते थे। ठीक, एक तरह से उनका मानना था कि जो उनका कल्चर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और जो इंडिया का कल्चर है वो एक तरह से निम्न दर्जे का है, ये उन लोगों को दिखाना होता था। हमारे यहाँ पर जो सबसे पहले चित्र बनते थे वो प्रतीकात्मक चित्र बनते थे, सुंदर चित्र बनते थे, है ना, कि आप लोगों ने इससे पहले जब राजस्थानी या पहाड़ी कला में पढ़ा होगा तो मतलब ऐसे बादाम की सी आँखें, है ना, खंजन पक्षी के समान आँखें, मछली नुमा आँखें, सेम की फलियों के अनुसार उंगलियाँ, तोते सी नाक, तो मतलब ऐसे पतले पतले तीखे नक्श, तो हम इन प्रतीकों के आधार पर चित्र बनाते थे। लेकिन कंपनी शैली में यूरोप में क्या होता था, वो यथार्थवादी थे, जो जैसा दिख रहा है उसको वैसा ही चित्रित करते थे। यदि किसी एक व्यक्ति की आँख पर पट्टी लगी हुई है, जैसे आँख बनवा लेते हैं, ऑपरेशन करवा लेते हैं, तो वो उसको उसी तरह से चित्रित करते थे, चाहे वो सुंदर लगे चाहे ना लगे। ठीक है, ये था डिफरेंस हमारे यहाँ की कला में और वहाँ की कला में। और यही डिफरेंस फिर हमको देखने मिलता है कंपनी शैली में। जो हमारी बाकी शैलियाँ हैं वो सौंदर्य की प्रतिमूर्ति हैं, प्रतीकात्मक चित्र बने हैं, लेकिन जो कंपनी शैली है उसके अंदर यथार्थवादी चित्र बने हैं, जैसा है उसको वैसा ही दिखाया है। ठीक है, ये मेन जो था अंतर था। ठीक है, कंपनी शैली किसी एक व्यक्ति के द्वारा नहीं चलाई जा रही थी। जो अंग्रेजी धनी, जो अंग्रेज लोग थे और धनाढ्य परिवारों से थे, जिनके पास धन की कोई कमी नहीं थी, अधिकारी थे, वो लोग इस तरह के चित्र बनवाते थे। और कलाकार क्योंकि उनके पास रोज़गार नहीं था तो उनको उन चित्रों को बनाना होता था। तो ये था कंपनी शैली। अब देखते हैं कि आपके बुक में क्या ही है। तो भारत में अंग्रेजों के आने से पूर्व भारतीय कला के अलग आयाम थे, जैसा कि मैंने बता दिया, जो कि लोक कलाओं के रूप में भारत के विभिन्न स्थान पर देखे जा सकते थे, जैसे मंदिरों में, घरों में, दीवारों पे, ठीक है, लघु चित्रों के रूप में और पांडुलिपि के रूप में। अठारहवीं शताब्दी में अंग्रेज भारतीय वनस्पति, जीव जंतु, और ये चीज़ यहाँ पर रिपीट हो रही है, वनस्पतियों के चित्र, जीव जंतु, रीति रिवाज, ऐतिहासिक स्थानों से प्रभावित हुए और भारतीय चित्रकारों से उनके चित्र बनवाए। इसके अलावा चित्रकारों ने भारत के जनजीवन व आसपास की स्मृति को बनाए रखने के लिए या अधिकारियों को प्रसन्न करने के लिए भी चित्र बनवाए। यह सभी चित्र कागज पर बनाए जाते थे। कुछ चित्रकार जो थे वो मुर्शिदाबाद, लखनऊ, दिल्ली के दरबारों से आए हुए थे। क्यों? क्योंकि राज दरबार लगभग ख़त्म हो गए थे तो उनको का, आ, काम की तलाश थी।
इस कारण से ही कंपनी शैली का उदय हुआ और ये कलाकार जो है वो कंपनी शैली के कलाकार के नाम से जाने जाने लगे। एक चित्र आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। चित्र का, चित्र को जो <clears throat> बनाया है गुलाम अली खां, वैश्याओं का समूह इस चित्र का नाम है। कंपनी शैली का चित्र है और 1800 से लेकर 1825, 1800 से लेकर के 1825 ईस्वी के दौरान इस चित्र को बनाया गया है और आज की डेट में ये आपको सैन डिएगो कला संग्रहालय कैलिफोर्निया यूएसए में देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट है राजा रवि वर्मा। कंपनी शैली को हमने जाना, अब उसके बाद हम जानते हैं राजा रवि वर्मा के बारे में। तो बुक में जो लिखा है उससे पहले हम राजा रवि वर्मा को जानेंगे। जैसा कि आ, आ, राजा रवि वर्मा जब कंपनी शैली अपने चरम पर चल रही थी, जिस समय कलाकार अंग्रेजों के कथन कथन अनुसार उनके उनको प्रसन्न करने के लिए या आ, उनकी पसंद के चित्र बना रहे थे, उस वक्त एक आर्टिस्ट थे जिनका नाम था राजा रवि वर्मा। इनका जन्म हुआ था केरल के किलीमनूर में 1906 में। और राजा रवि वर्मा एक धनाढ्य परिवार से ताल्लुक़ रखते थे, इस वजह से इनके पास जो है पैसे की कोई कमी थी नहीं। और इन्होंने अपनी जो कला की शिक्षा है वो इनके मामा हुआ करते थे राज वर्मा, उनसे इन्होंने अपनी कला की शिक्षा जो थी ली थी। और उनका जो इनके मामा थे उनका जो था आना जाना था त्रावणकोर के राज दरबार में, ठीक वहाँ पे जाते थे। तो इस वजह से इनके पास ना तो काम की कमी थी और ना ही पैसे की कमी थी। इस वजह से ये जो चित्र बनाते थे वो अपनी चॉइस के बनाते थे। अब इनकी चॉइस कैसी थी? तो इनकी चॉइस थी पौराणिक चित्रों में। अब एक वर्ड जो आया है पौराणिक, पौराणिक शब्द से आप लोग क्या समझते हैं? तो पौराणिक है हमारा जो धर्म है, हिंदू धर्म है, उस हिंदू धर्म में जो कथाएँ हैं, कथानक हैं, ईश्वर के जन्म जन्मांतर की कथाएँ, तो उनको बोला जाता है पौराणिक चित्र। उस पर आधारित चित्र, उन कथाओं पर आधारित चित्रों को बोला जाता है पौराणिक, जो हमारे ग्रंथों से या कथाओं से, कथानकों से उठाए गए हैं। आप लोग आज जो हिंदू बच्चे इस वीडियो को इस वक्त देख रहे हैं, तो हम लोगों के घर में ईश्वर की फ़ोटो लगी होती है। तो कैसी तस्वीर लगी होती है, कैलेंडर होता है, मूर्ति होती है, तो उसके अंदर अगर हम ध्यान से देखें तो जितनी भी माताएं हैं, ठीक है, माता यानी गॉडनेस, तो जो गॉडेस हैं हमारी वो एक सिल्क की साड़ी पहने होती हैं, है ना। क्यों? राजा रवि वर्मा का जन्म कहाँ हुआ? केरल, केरल के किलीमनूर में। और केरल कहाँ है? दक्षिण भारत में है। और सिल्क की साड़ी कहाँ पर पहनी जाती है? दक्षिण भारत में। आज की डेट में हर जगह पहनी जाती है, लेकिन मेनली पहले सिल्क जो था वो दक्षिण भारत में बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग में लाया जाता था। तो इस वजह से उन्होंने अपनी माता को या अपनी बहनों को या महिलाओं को सिल्क की साड़ी में देखा था, इसलिए उन्होंने जो हमारे भगवान की जो मूर्तियां हैं, कैलेंडर हैं, तस्वीर हैं, उनके अंदर उनको सिल्क की साड़ी पहनाई। और राजा रवि वर्मा से पहले किसी ने भी पौराणिक चित्रों को जो बनाया था वो इस तरह से नहीं बनाया था कि उनको घर पर लगाया जा सके। भारत के पहले पौराणिक चित्रकार के रूप में राजा रवि वर्मा को जाना जाता है। यानी कि आज की डेट में हम अपने ईश्वर को जिस तरह से देखते हैं वो रूप ईश्वर का हमको राजा रवि वर्मा ने दिया है। और जितने भी पुरुष हैं, पुरुष ईश्वर हैं, है ना, जैसे कि विष्णु जी हो गए, ब्रह्मा जी हो गए, तो आप इनको एक सफ़ेद धोती में देखते हो गोल्डन कलर के बॉर्डर के साथ, है ना। तो वो जो पहनावा हमको दिया है, क्यों? क्योंकि वो पहना जाता था कहाँ? दक्षिण भारत में। तो वो ही पहनावा राजा रवि वर्मा ने हमारे देवी देवताओं को, ईश्वर को दिया है। और वही पहनावा आज की डेट में हम अपने ईश्वर को उसी रूप में देखते हैं। तो भारत के पौराणिक चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। अब उन्होंने जो ये चित्र बनाए थे वो बनाए थे उन्होंने तेल रंगों से। हमारे यहाँ पे आपने जो आ, बाकी की शैलियाँ पढ़ी हैं, उन सारी शैलियों में आपने अभी तक जल रंग का प्रयोग सुना है, है ना। तो जल रंग का प्रयोग हमारे यहाँ होता था और तेल रंग का प्रयोग जो है यूनान में होता था। जल रंग और तेल रंग में क्या अंतर होता है? जब हम पानी से रंग को पानी में घोल करके लगाते हैं तो वो जल रंग वाला हो गया, और जब हमें कलर को लगाने के लिए ऑयल का प्रयोग करना पड़े, ठीक है, तो वो हो जाता है कौन सा? ऑयल कलर, यानी कि तेल रंग। और यूनान में तेल रंग प्रयोग में लाए जाते थे, तो उन्होंने ऑयल पेंटिंग की, ठीक है। तो ये प्रभाव तो उनकी कला में पाश्चात्य यानी कि यूनानी प्रभाव था, वेस्टर्न प्रभाव था, लेकिन जो उनके विषय थे वो हमारे पौराणिक कथाओं पर आधारित थे। तो ये राजा रवि वर्मा के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब इसके बाद राजा रवि वर्मा इतने ज़्यादा फेमस हो गए कि हर घर में उनके जो चित्र थे उनकी डिमांड हो गई। उनकी डिमांड हो गई तो उन्होंने क्या किया कि एक आ, उस वक्त डिमांड हो गई और एक चित्र को वो उस समय पर दो हज़ार रुपये का बेचते थे। तो दो हज़ार रुपये का उस वक्त सभी लोग चित्र नहीं खरीद सकते थे, जिन लोगों के पास पैसा होता था, अमीर होते थे, वही उन चित्रों को खरीद पाते थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि आ, उन्होंने जब डिमांड बढ़ी, इतना जल्दी वो उन चित्रों को नहीं बना पा रहे थे, तो उन्होंने एक ओलियोग्राफिक प्रेस लगाई, जिसको हम लिथोग्राफी प्रेस कहते हैं। मुंबई में सबसे पहले लिथोग्राफी प्रेस, जिसके बारे में यहाँ पे ओलियोग्राफ कैलेंडर की बात हो रही है, तो ये जो थी वो राजा रवि वर्मा ने लगाई थी। उससे क्या हुआ कि अब वो प्रिंट कर करके चित्रों को देते थे। एक चित्र बना लिया और उसके प्रिंट निकाले और फिर उसको कलर किया और दे दिया, तो उसमें समय थोड़ा सा कम लगता था। तो उस चीज़ में क्या होता था कि अब जो वो चित्र थे ओलियोग्राफी प्रेस से तो कितने भी चित्र निकाल लो, तो क्या हुआ, चित्र की जो कीमत थी वो दो हज़ार से घटकर दो सौ और फिर बीस रुपये हो गई। अब वो चित्र बीस रुपये में बनने लगे। अब जो बाकी लोग थे जिनके पास थोड़ा बहुत पैसा था, उन्होंने सोचा अरे क्यों ना राजा रवि वर्मा का एक चित्र हम भी खरीद लें और फिर उसके बाद उसको छाप करके बेच दें। तो इस तरह से बहुत सारी लिथोग्राफी प्रेस हो गई और बहुत सारे राजा रवि वर्मा के चित्र हो गए। जो चित्र कभी दो हज़ार में बिकता था अब वो दो दो रुपये में बिकने लगा। और कई बार तो ऐसा होता था कि वो फुटपाथों पर पड़ा हुआ भी दिख जाता था। जो चीज़ सस्ती होती है वो हमें ऐसे रोड पे पड़ी हुई दिख जाएगी। तो ऐसा कुछ हुआ राजा रवि वर्मा जी के साथ, लेकिन ये अपने दौर के बहुत ही बड़े फेमस आर्टिस्ट थे। तो राजा रवि वर्मा के बारे में अभी बुक में जो सब लिखा पड़ा है वो आप लोग देख लीजिएगा, मैंने बता ही दिया है आपको। अब है बात बंगाल शैली की। बंगाल शैली क्या है? बंगाल शैली को भी हम एक अगर कहानी के तौर पर या इस तरह से पढ़ेंगे तो क्या ही हुआ कि अभी कंपनी शैली जो है वो हमारे देश की कला को एक तरह से निम्न स्तर का बता रही थी, ठीक है। ऐसे में एक आर्टिस्ट हुए जिनका नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर। ये एक चित्रकार हैं। आप सभी ने रविंद्रनाथ टैगोर का नाम कभी ना कभी जरूर सुना होगा और सभी लोग परिचित भी होंगे। वही रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने जन गण मन लिखा है, है ना। आप सभी स्कूल में रोज इसको अपनी पढ़ाई शुरू करने से पहले, दिनचर्या शुरू करने से पहले एक बार इसका गायन करते हैं। तो रविंद्रनाथ टैगोर जो थे वो अवनींद्रनाथ टैगोर के चाचा हुआ करते थे, यानी कि एक बड़े से धनाढ्य परिवार में जन्म हुआ अवनींद्रनाथ टैगोर का। और उनके जो चाचा थे यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन कला विद्यालय, शांति निकेतन विश्वविद्यालय की स्थापना की हुई थी। यानी कि पहले से एक यूनिवर्सिटी थी कलकत्ता में शांति निकेतन के नाम से। तो अवनींद्रनाथ टैगोर एक चित्रकार थे, पैसों की कमी थी नहीं और उनको लगा कि भारतीय जो कला है उसका एक अपना ही मुकाम है, अपनी ही एक पहचान है जिसको कंपनी शैली के माध्यम से दबाया जा रहा है। तो इसमें आगे आए उनके साथ कौन, ईवी हिवेल। अब ईवी हिवेल कौन थे? ये एक अंग्रेज अधिकारी थे जो कि कलकत्ता विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हुआ करते थे।
तो इन्होंने अवनींद्रनाथ टैगोर को मिला और उनको प्रेरणा दी, उनको कहा कि वो भारतीय कला को निकाल करके लोगों के सामने लाएं, भारतीय कला से पहचान कराएं लोगों की, और अपने जैसे ही कलाकारों का एक ग्रुप बनाएं जो भारतीय कला को प्रमोट करें। अवनींद्रनाथ टैगोर को विचार पसंद आ गया और उन्होंने ईवी हवेल के साथ मिलकर के शांति निकेतन जो विश्वविद्यालय बना रखा था उनके चाचा जी रविंद्रनाथ टैगोर ने, जहाँ पर वो सभी रहते थे, वो सभी वहाँ रहते भी थे और वो यूनिवर्सिटी भी थी, वहीं पर एक कला विभाग की स्थापना करी जिसको कला भवन बोला जाता है। और ये कब करी उन्होंने? 1919 में, ठीक है। और इनका जन्म कब हुआ था? 1861 में, कलकत्ता के जोड़ासांको में, ठीक। किनका जन्म की बात हो रही है? अवनींद्रनाथ टैगोर, 1871, 1951, ठीक। और 1861 से 1934 टाइम दे रखा है। ईवी हवेल कलकत्ता के प्राचार्य, प्रधानाचार्य रहे, ठीक। और कलकत्ता के जोड़ासांको में जन्म हुआ किनका? अवनींद्रनाथ टैगोर को 1861 में, इकहत्तर में, सॉरी, ठीक है। तो अब उन्होंने एक कला भवन की स्थापना करी और वहाँ पर कुछ लोगों को कला की शिक्षा देना शुरू किया, जिसमें कि उनके सबसे फेवरेट शिष्य थे नंदलाल बसु। इसके अलावा सीत कुमार हलदर, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी जो कि मूर्तिकार हुए, इस तरह से बहुत सारे आर्टिस्ट को उन्होंने कला की शिक्षा दी। और बंगाल शैली में वो लोग कैसे चित्र बनाते थे? जो अजंता है, एलोरा है, राजस्थानी शैली है, मुगल पहाड़ी कला है, तो इनके जैसे चित्र वो लोग बनाते थे। इनकी रेखाओं से विषय ये नहीं थे, यानी कि इन सब में ऐसे अजंता में देखें तो बुद्ध से आधारित चित्र बने हैं और कृष्ण से आधारित चित्र राजस्थानी पहाड़ी में बने हैं, तो विषय तो इन चित्रकारों के अपने खुद के हुआ करते थे, लेकिन जैसा रंग मुगल कला में बढ़ा गया है, राजस्थानी में पहाड़ी में भरा गया है, वैसा रंग और रेखा इनके चित्रों की देखी जाती थी, ठीक है। यानी कि प्रतीकात्मक सुंदर चित्रण इन्होंने किया, लेकिन विषय इनके अपने रहे, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने बंगाल शैली की शुरुआत करी और भारतीय कला का जो मुकाम था वो उनको वापस से हासिल कराया। और इसमें योगदान किसने दिया? ईवी हवेल ने। और ईवी हवेल कौन थे? कलकत्ता कला महाविद्यालय के प्राचार्य।
अब इसी बीच क्या हुआ कि जो अवनींद्रनाथ टैगोर के चाचा थे, जिनसे कि अवनींद्रनाथ का बहुत ही ज़्यादा लगाव था, रविंद्रनाथ टैगोर, उनकी मृत्यु हो गई। और जब उनकी मृत्यु हो गई तो उस वक्त अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने जीवन का अंतिम चित्र बनाया और उस चित्र का नाम है यात्रा का अंत, जो कि आपके सिलेबस में भी है। इस चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इसके बाद जो अवनींद्रनाथ टैगोर थे, उन्होंने अपनी तुलिका को, अपनी कलम को, अपने ब्रश को सदा के लिए त्याग दिया। इसके बाद अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने जीवन में कोई भी चित्र नहीं बनाया। अब इस चित्र में आपको दिखाया क्या गया है, तो एक पहले हम इस चित्र के बारे में ही जानेंगे। ये देखिए, ये आपका जो चैप्टर है उसके सबसे लास्ट में, इस चैप्टर के सबसे लास्ट में ये चित्र दे रखा है, यात्रा का अंत, ठीक है। इसके अंदर इन्होंने एक ऊँट को बहुत ही ज़्यादा अंतिम क्षणों में दिखा रखा है। जो ऊँट है उसकी कमर पे बहुत ही ज़्यादा बोझा लदा हुआ है, जिम्मेदारियों का बोझ है। और अब मतलब संध्या, शाम का समय है, सूरज डूब रहा है, लालिमा बिखेर रहा है और जो वो ऊँट है वो अब उसके शरीर में इतनी ताकत नहीं रह गई है कि वो उस बोझ को उठा सके। तो उसके जो आगे के दो पैर हैं वो नीचे पड़ गए हैं, ज़मीन में गिर गए हैं। जो उसकी गर्दन है वो लगभग ज़मीन पे गिर चुकी है, थक चुका है वो, भूख प्यास से भी थक चुका है, ठीक है। एक तरह से उसके अंतिम, ऊँट के अंतिम समय को यहाँ पर दिखाया है किसने, अवनींद्रनाथ टैगोर ने। ये इनका अंतिम चित्र है। देखिए इसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ते हैं। तो ये चित्र इन्होंने बनाया है 1913 ईस्वी में, और ये तो उनका समय ही, जीवन समय दे रखा है। और ये बनाई है उन्होंने जल रंग वॉश से, एक वर्ड आया है वॉश, ठीक है। इस वॉश के बारे में हम लोग अभी जानेंगे कि ये है क्या, है ना। तो कागज़ पे बनाया है। और अवनींद्रनाथ जो हैं उनको आधुनिक कला का पिता, देखिए हमारी जो कला थी, जो हमारी प्राचीन कला थी, जो अजंता, राजस्थानी, मुगल, ये सब था, ये सब हमारी प्राचीन कला हो गई, मध्यकालीन की कला हो गई। और इसी कला को दोबारा से जन्म दिया पुनरुत्थान काल में। इसी वजह से बंगाल शैली को पुनरुत्थानकालीन कला भी बोला जाता है। और किसने जन्म दिया दोबारा से इस कला को? अवनींद्रनाथ टैगोर ने। तो इस वजह से अवनींद्रनाथ टैगोर को आधुनिक कला का पिता भी कहा जाता है, ठीक है। अब वॉश चित्रण आ गया है, इसका आविष्कार भी जो है वो अवनींद्रनाथ टैगोर ने किया था, तो इसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। तो इस चित्र में ये जो चित्र है वो वॉश तकनीक में ही बना हुआ है, है ना, इस कारण से बार-बार वॉश का जिक्र यहाँ पर हो रहा है। चित्र में एक थके हुए ऊँट को लाल पृष्ठभूमि में दिखाया है, जो दिन के अंत के साथ ही ऊँट की यात्रा खत्म दिखाई देती है। ऊँट की शारीरिक विशेषताओं को रंगों तथा रेखाओं के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। चित्र का विषय व चित्रण संवेदनशील दिखाई देता है। अवनींद्रनाथ के चित्रों में the forest, coming of night, mountain travel, queen of the forest और द अरेबियन नाइट्स, और इस पर इन्होंने 45 चित्रों की एक श्रृंखला बनाई है। किस पे? द अरेबियन नाइट्स पे 45 चित्रों की एक श्रृंखला अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाई है। और ये बाकी के चित्र इन्होंने यहाँ पर इनके दे रखे हैं और इस चित्र के बारे में बस इतना ही डिटेल आप लोगों को दिया गया है। अब वर्ड है वॉश चित्रण। तो जैसे कि हर अप कला की अपनी अपनी विशेषता रही है, उसी तरह से बंगाल शैली की जो अपनी एक विशेषता है वो है वॉश चित्रण। क्या होता है वॉश चित्रण? ये सीखा था इन्होंने जापानी कलाकारों से अवनींद्रनाथ टैगोर ने। अभी क्योंकि वो बड़े घरानों में पैदा हुए थे तो उनके विश्वविद्यालय भी था, तो यहाँ की शिक्षा व्यवस्था पे ऐसे रिसर्च करने के लिए जापान से दो लोग आए, ठीक है, ताइक्वान और हिसिंदा। तो ये जो दो आर्टिस्ट थे ये चित्रकार थे और इनको जापानी वॉश चित्रण आता था। तो जब ये दो साल अवनींद्रनाथ टैगोर के साथ शांति निकेतन में रहे तब अवनींद्रनाथ ने इनसे वॉश चित्रण सीखा। और क्या होता है वॉश चित्रण, तो समझिए वाटर कलर, एक शीट पर हमने एक पेंटिंग बनाई और उसके अंदर जहाँ जहाँ पर मान लीजिए रेड कलर की कलाकार को आवश्यकता है तो वो रेड कलर उस शीट पर जहाँ जहाँ ज़रूरत होती है भर देता है और उसके बाद उस शीट को धो देता है पानी से, पूरा अच्छे से। ऐसे धोना मतलब ब्रश लगा के कपड़े की तरह नहीं, ऐसे पानी डाल देते हैं। पानी डालते हैं तो जो कलर एक्स्ट्रा होता है वो बह जाता है और बाकी कलर को शीट अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है। फिर जब वो शीट सूख जाती है तो कलाकार उस पर ब्लू कलर डाल लेता है। समझिए अगर उसको ब्लू की ज़रूरत है तो ऐसे करते करते वो दोबारा उसको धोएगा, सूखेगा, फिर तीसरा कलर लगाएगा, धोएगा, सूखेगा, और जब तक वो उसको धोता रहेगा जब तक कि उस शीट में हर जगह कलर नहीं लग जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही बार में उसने कलर लगा दिया, इस चीज़ को थोड़ा समझिए। एक ही बार में अगर वो सारे कलर लगा देगा, लाल, नीला, पीला जितने भी हैं, और फिर उसको धोएगा, तब वो सारे कलर आपस में मिक्स हो जाएंगे। इस कारण से एक एक कलर इंडिविजुअली लगाया जाता था और उसको धोया जाता था, ठीक है। और जब वो शीट पूरी तरह से कलरफुल हो जाती थी उसके बाद वाटर कलर का बहुत बारीक लेप, यानी कि बहुत पतला बारीक कलर ले लिया जाता था और उसको ऐसे पूरे शीट पर लगाया जाता था, जिससे कि एक धूमिल प्रभाव जो है उत्पन्न होता है। देखो यहाँ पर आप देखोगे तो ऊपर रेड कलर की बारीक परत है और नीचे ब्राउन कलर की बारीक परत है। उसको पूरी शीट पर लगा दिया जाता था, जिससे कि ऐसा अनुभव होता था जैसे कि घना कोहरा है ना, या फिर आ, आ, रहस्यमयी वातावरण एक तरह से इस प्रभाव से दिखता था। और फिर उसके बाद लाइन ड्राइंग की जाती थी, मतलब फिर वो चित्र में दिख रहा होता था, वहाँ पे कलाकार ऊपर से लाइंस ड्रॉ करता था। तो ये कहलाता था वॉश चित्रण, ठीक है। यात्रा वॉश चित्रण हमने देख लिया। अभी वापस से चलते हैं, ठीक है। अभी आ गए हम शांति निकेतन प्रारंभिक आधुनिकतावाद पे, ठीक है। अभी अवनींद्रनाथ टैगोर ने क्या हुआ, चित्रों को बनाना छोड़ दिया, उनकी मृत्यु हो गई और उनकी मृत्यु के बाद नंदलाल बोस जो थे, एक मिनट, हाँ, तो नंदलाल बोस जो कि अवनींद्रनाथ टैगोर के फेवरेट शिष्य हुआ करते थे, वो अब शांति निकेतन में कला भवन के प्राचार्य नियुक्त हुए, ठीक है, वो उनके प्रमुख हो गए। यही जो है वो भारत का पहला राष्ट्रीय कला विद्यालय माना गया, ठीक है। और शांति निकेतन में फिर नंदलाल बोस ने अपनी कला को जो पहचान दिलाई, जिस तरह की कलाकारी शुरू करी, वो कहलाने लगी आधुनिकतावादी कला, प्रारंभिक आधुनिकतावादी कला। तो नंदलाल बोस ने क्या किया कि वो लोक कला से प्रभावित कलाकार थे। लोक कला शैली आपको पता है ना, जो आ, मतलब ऐसे प्राचीन कला शैली हम सभी के घरों में होती आ रही थी, उसी को परंपरावादी तौर पे आगे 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 फॉरवर्ड करना, ठीक है। तो उन्होंने 1937 में हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने नंदलाल बोस को अपने समाजवादी विचारों के चित्रण हेतु आमंत्रित किया। वो लोग जीवन पर आधारित चित्र बनाते थे, तो उन चित्रों को उस वक्त कांग्रेस दिखाना चाहती थी कि हम लोगों से जुड़े हुए हैं, धरती से जुड़े हुए हैं, आम जनता से जुड़े हुए हैं। तो इस वजह से उन्होंने हरिपुरा पांडाल में जो अधिवेशन किया 1937 में, उसमें नंदलाल बोस को बुलाया और चित्र बनवाए। तो ये जो चित्र आप यहाँ पर देख रहे हैं वो आ, उसी हरिपुरा पांडाल से लिया गया है, जहाँ पर एक नर्तक को, वादक को नंदलाल बोस ने दिखाया है, ठीक है। इसके अलावा बहुत से कलाकार जो थे वो नंदलाल, मैंने बताया ही कि नंदलाल ने फिर उस शिक्षा को आगे बढ़ाना शुरू किया और उनके बहुत सारे शिष्य हुए, जिसमें कि दक्षिण भारत से एक के वेंकटप्पा भी आ गए थे। और आगे आगे अगर हम देखें तो यामिनी राय जो आर्टिस्ट हैं, देखिए यहाँ पर जो आ रहा है यामिनी राय का जो संबंध था वो आधुनिक भारतीय कला से था, लेकिन ये बंगाल शैली के कलाकार नहीं थे। जिस तरह से कंपनी शैली के साथ साथ राजा रवि वर्मा का एक अपना ही काम चल रहा था और राजा रवि वर्मा के साथ बंगाल शैली में अवनींद्रनाथ टैगोर और उनके शिष्यों का अपना एक अलग काम चल रहा था, इसी तरह से यामिनी राय भी अपनी एक अलग कला को दे रहे थे, ठीक है। लेकिन थे आधुनिक कलाकार, लेकिन सबसे अलग। अब इनकी कला में क्या डिफरेंस था, तो सबसे पहले यामिनी राय का कोई चित्र देखेंगे। यामिनी राय का कोई चित्र देखेंगे तभी हम पहचान पाएंगे देखिए ये वाला जो चित्र है आप लोग पहचान ही गए होंगे, नंदलाल बोस का चित्र है और ये हरिपुरा पांडाल में बनाया था, ये आपके सिलेबस में, इसको हम अभी पढ़ेंगे। भूमि जोतता किसान, ये रासलीला, राधिका, ये गगेंद्र नाथ टैगोर, ये रविंद्रनाथ टैगोर। ये देखिए ये जो चित्र है आप लोगों को जो दिख रहा है बच्चे के साथ महिला, ये है यामिनी रॉय का चित्र। एक मिनट, अब क्या अलग है इसमें, तो आप लोग देखोगे ये जो लाइंस आपको यहाँ पर दिख रही हैं, ठीक है, ये जो लाइंस आपको दिख रही हैं ये लाइंस ही यामिनी राय की कला की पहचान थी। मतलब मोटी काली ठोस लयात्मक लाइन, यानी कि इतनी मोटी लाइनिंग अजंता में नहीं हुई है, कहीं पर नहीं हुई है। बंगाल शैली के कलाकारों की लाइन बहुत पतली थी, आप यात्रा के अंत चित्र में देख लेंगे। लेकिन जो यामिनी राय के चित्र थे वो लोक कला से प्रभावित थे। अब यामिनी राय ने ये चित्र है माँ बच्चा, बहुत ज़्यादा फेमस कलाकृति है उनकी ये। तो ये 1940 में यामिनी राय ने बनाई। यामिनी राय का जो जन्म था अठारह सौ सतासी में हुआ, ठीक है, और कहाँ हुआ? बंगाल, ठीक है। तो अब यामिनी राय को लोक पुनर्जागरण, मतलब लोक पुनर्जागरण काल का जनक, लोक वही ना मैंने कहा जो पुरानी कलाएं होती हैं जिनको हम एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाते हैं, और उन्होंने लोक चित्र बनाए, पट चित्र बनाए, उन्होंने चटाइयों पर चित्र बनाए, उनको जो बैकग्राउंड मिल गया उन्होंने उस बैकग्राउंड पर चित्र बनाए, मोटी सरल काली लयात्मक रेखाओं के साथ, ठीक है। इस चित्र में उन्होंने पीले और लाल ईंट जैसे रंग का प्रयोग किया है। बांकुड़ा गांव के वो रहने वाले थे। तो टेराकोटा माध्यम उन्होंने, टेराकोटा क्या होता है, फिर से एक नया वर्ड आ जाता है। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होते जा रही है, मुझे लग नहीं रहा कि एक वीडियो में पूरा चैप्टर कवर हो पाएगा। टेराकोटा होता है एक तरह से जो वाटर कलर होते हैं उनको अगर हम अपारदर्शी बना दें, वाटर कलर पारदर्शी होते हैं, मतलब अगर आप colour water colour pure water colour आप करोगे तो नीचे जो लाइन है वो आपको दिखेगी, लेकिन उसी को अपारदर्शी अगर हम बना दें, तो अपारदर्शी बनाने के लिए क्या करेंगे, किसी भी कलर में वाइट कलर को मिला दो या ब्राउन कलर को मिला दो, तो वो जो कलर है वो अपारदर्शी हो जाता है। और यही टेक्निक, यही टेक्निक जो है वो कहलाती है टेराकोटा, ठीक है। चलिए अभी यात्रा का अंत और ये हो गया। वापस से हम चलते हैं उधर ही जहाँ पर थे। तो नंदलाल बोस का ये वाला चित्र था, नंदलाल बोस के बारे में हमने पढ़ा था। तो ये चित्र है मिट्टी जोतने वाला, ठीक है, टिलर या फिर किसान। तो हरिपुरा पंडाल था अठारह सौ सैंतीस अड़तीस के दौरान की ये बात है जब इस चित्र को बनाया था नंदलाल बोस ने। तो इसके अंदर एक किसान है जो कि टेम्परा तकनीक में बना हुआ है ये चित्र, ठीक है।
लाइन ड्राइंग देखिए, यहाँ पे बहुत बारीक लाइन है, है ना, ये यामिनी राय की तरह मोटी लाइन नहीं है। तो एक किसान है जो कि दो बैलों की मदद से अपने खेत को जोत रहा है। एक ग्रामीण जीवन को यहाँ पर दिखाया है। और ये जो मेहराब है, ये मेहराब जो है वो मुग़ल कला की विशेषता थी बेटा। मुग़ल कला में इस तरह की मेहराब बनाई जाती थी। तो जो कि हम अब बता रही हूँ ना कि बंगाल शैली के जो कलाकार थे वो अजंता, मुग़ल और पहाड़ी इन सबसे प्रभावित थे। तो रंग इन्होंने टेम्परा किया है, टेम्परा ही अजंता में भी किया जाता था। तो ये आप चित्र यहाँ पर देख रहे हैं और ये चित्र बनाया था नंदलाल बोस ने, ठीक है। और इस अधिवेशन में इन्होंने 400 से ज़्यादा चित्र बनाए थे। कांग्रेस अधिवेशन में नंदलाल बोस ने 400 से अधिक चित्र बनाए थे, ठीक। अभी हम आ जाते हैं वापस से, ये हो गया आधुनिकता की विभिन्न अवधारणाएं पश्चिमी और भारतीय। तो आंग्लवादियों मतलब जो अंग्रेजों से प्रभावित थे, प्राच्यवादियों यानी कि जो बंगाल शैली के कलाकार थे। तो अब अभी क्या हुआ, धीरे धीरे बंगाल शैली के जो कलाकार थे वो भी अपने आप को पुरातन मतलब ऐसे समझने लगे कि भाई हमको भी थोड़ा कुछ नया करना है और ज़्यादा आधुनिक बनना है। तो उसी दौर में निकल के आए अमृता शेरगिल। आधुनिक कलाकार हैं अमृता शेरगिल। बहुत छोटी सी उम्र में, अट्ठाईस साल की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई। बहुत कमाल की कलाकार थी। तो इन्होंने जो थे ये प्रेरित हुई बंगाल शैली से, ठीक है, और इन्होंने चित्रों को बनाया। तो इनकी जो चित्र, अब बंगाल शैली के कलाकारों ने जो रंग प्रयोग में लाए वो रंग थे जल रंग, लेकिन अमृता शेरगिल ने जो कलर प्रयोग में लाए वो थे तेल रंग। क्यों? क्योंकि अमृता शेरगिल जो थी वो हंगरियन थी, हंगरी से थी। उनके जो पिता थे वो पंजाबी थे और जो माँ थी वो हंगेरियन थी। इस तरह से फिर उनका जन्म जो था वो हंगरी में हुआ और फिर उसके बाद वो दिल्ली आती जाती रहती थी अपने पिता के पास। तो इस तरह से करते करते क्या हुआ, बाद में आके वो दिल्ली में बस गई और शिमला में उन्होंने अपना आर्ट स्टूडियो बनाया। और बंगाल की कला से प्रभावित थी वो, यामिनी राय की कला से प्रभावित थी वो, और उन्होंने अपनी कलाकारी के माध्यम से अपनी एक पहचान हासिल की और आधुनिक बंगाल शैली को आधुनिक कला की दौड़ तक लेकर के चले गई, ठीक है। इसके बाद है हमारा चित्र रासलीला। अब आप इस चित्र को देखकर ही पहचान जाओगे कि ये वॉश शैली का चित्र है। और वॉश शैली कहाँ पर, बंगाल शैली में प्रयोग में लाई जाती थी।
क्षितिजनाथ मजूमदार, ठीक है, कि जिस तरह से नंदलाल बोस शिष्य थे अवनींद्रनाथ टैगोर के, इसी तरह से क्षितिजनाथ मजूमदार भी उनके शिष्य थे। और इन्होंने जो थे, जो चित्रों का विषय चुना वो चुना भगवान श्री कृष्ण के जीवन पर आधारित। तो वो अधिकतर जो भी चित्र उन्होंने बनाए हैं, एक तरह से राधिका हुआ, धूमिल राधिका, वो भी आपके सिलेबस में है, रासलीला हुआ, ये सब। और इनके चित्रों की क्या पहचान थी, इनकी जो आकृतियाँ थीं वो दुबली पतली, हाव भाव युक्त, है ना, इस तरह की इनकी आकृतियाँ थीं। बहुत ही कोमल बारीक लयात्मक रेखांकन इन्होंने किया है, बहुत सुंदर स्त्री चित्रण इन्होंने किया। और जो श्री कृष्ण को है वो वही नीले रंग से दिखाया है जैसे कि इससे पहले राजस्थानी या पहाड़ी कला में दिखाते थे, ठीक है। अब है चुगताई का चित्र है राधिका, ठीक है। ये राधिका अब्दुल रहमान चुगताई का चित्र है और अब्दुल रहमान चुगताई का जो जन्म है वो 1899 में हुआ और इनकी मृत्यु 1975 में हुई। वॉश तकनीक से इन्होंने इस चित्र को बनाया है और ये थोड़ा सा मुग़ल विषय से प्रभावित थे। तो अब्दुल रहमान चुगताई ने चित्र जो बनाए जैसे ताज को निहारता शाहजहाँ, शाहजहाँ का व्यक्ति, नूर जहाँ का व्यक्ति चित्र, तो इस तरह के चित्र जो हैं इन्होंने बनाए हैं। ये भी जो थे वो अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे। वॉश शैली में इन्होंने चित्र बनाया। देखिए कितनी सुंदर महिला आकृति का चित्र इन्होंने बनाया है, साथ ही में दीप है, धूमिल दृश्य यहाँ पर दिख रहा है। कहीं ना कहीं ये जो थे वो मुगल कला से प्रभावित कलाकार थे। एक चित्र आपके सिलेबस में है रात में शहर। तो ये चित्र है ना, इस चित्र को देखते कहीं पे पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसको आप देखोगे ना, आप इसको देख करके पहचान जाओगे कि भाई ये वाला जो चित्र है वो तो गगेंद्र नाथ ने बनाया है। अब आप गगेंद्र नाथ के बारे में जानते नहीं हो तो पहचानोगे कैसे? तो गगेंद्र नाथ टैगोर अगर मैं बोलूँ तो आपको कहीं कहीं लगेगा अरे यार कहीं इसका संबंध रविंद्रनाथ टैगोर या अवनींद्रनाथ टैगोर से तो नहीं है, तो बिल्कुल सही पहचाना आपने। गगेंद्र नाथ टैगोर जो थे वो अवनींद्रनाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली की शुरुआत करी ना ई वी हवेल के साथ मिलके, उसके बड़े भाई थे। उनसे लगभग 10 साल बड़े थे गगेंद्र नाथ टैगोर अवनींद्रनाथ टैगोर से, और उन्होंने इस चित्र को बनाया था। बेशक गगेंद्र नाथ टैगोर भी एक चित्रकार थे, लेकिन वो बंगाल शैली के कलाकार नहीं थे, वो आधुनिक कलाकार थे। जिस तरह से राजा रवि वर्मा के अपने चित्र अलग थे, यामिनी राय के अपने अलग थे, बंगाल शैली के कलाकारों के अपने चित्र अलग थे, अमृता शेरगिल का अपना एक तरीका चित्र अलग थे, और इसी तरह से जो गगेंद्र नाथ टैगोर थे उनके चित्र अलग थे। आधुनिक शैली के चित्र थे उनके, लेकिन बंगाल शैली से प्रभावित वो नहीं थे। देख लो आप चित्र देखोगे तो आपको पता चलेगा वॉश टेक्निक में नहीं बना है, बंगाल शैली के जैसा नहीं बना है, अजंता की जैसे रेखाएं रंगांकन नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका ये समुद्र के गर्व पर विजय पाते राम।
अब ये कहाँ है? पौराणिक चित्र है ना, हमारे रामायण से लिया गया है, ठीक है, जिसके अंदर जो समुद्र है उस पर बाण चलाते हैं श्री राम धनुष पे चढ़ा के और उसको बोलते हैं कि भाई अब तू रास्ता नहीं देगा तो तेरे को सुखाना ही पड़ेगा, कुछ इस तरह का घटनाक्रम है। तो पौराणिक चित्र कौन बनाता था? राजा रवि वर्मा। मुझे बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, अभी तो आप पहचान ही लोगे, राजा रवि वर्मा वही जो पौराणिक चित्र बनाते थे, ठीक है। तो इन्होंने लिथोग्राफी चित्र बनाया है, ये वाल्मीकि रामायण से इस चित्र को लिया गया है। इसके अंदर राम है जिन्होंने सफ़ेद धोती पहनी हुई है। समुद्र इतना उफान मार रहा है कि वो दूध के जैसे सफ़ेद दिख रहा है। तीन महिला आकृति दिख रही हैं, वो भग, वो ऐसा लग रहा है कि समुद्र की पत्नी है और समुद्र को बचाने के लिए आई हैं। हवा का वेग इतना ज़्यादा है कि जो प्रभु श्री राम है उनकी जो धोती है वो हवा में उड़ रही है। उनके जो सीधे हाथ में है बाण है और जो उल्टा हाथ है उसमें धनुष है। तो इस तरह का कुछ चित्र। आसमान में बिजली कड़क रही है जो कि श्री राम के क्रोध को दिखा रही है कि भाई श्री राम बहुत ही ज़्यादा क्रोधित है, जिस कारण से बिजली भी चमक रही है। तो ये था तेल रंग से बना हुआ है बेटा ये चित्र, है ना, क्योंकि राजा रवि वर्मा तेल रंगों से ही बनाते थे। तो अभी ये हमारा आ गया बच्चों के साथ महिला, ठीक है, माँ और बच्चा जिसको बोल दिया, यामिनी राय का चित्र, यात्रा का अंत आ गया और अब ये आपका चैप्टर खत्म हो गया। तो आशा करती हूँ चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। बेसिकली इस चैप्टर में क्या था वो सब मेरी कहानियों से, हम मेरी कथाओं से आपको बहुत अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। इससे नेक्स्ट वीडियो जो इस चैप्टर में मैं लेकर के आऊँगी उसके अंदर हम देखेंगे इस चैप्टर का सॉल्यूशन, आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर वहाँ पर आपको मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और बेटा वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों तक, और बहुत ही ज़्यादा मेरी वीडियो को ऐसे वायरल कर देना है जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले दूसरी और वीडियोस को बनाने के लिए। Thanks for watching guys.